हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे प्लेटफॉर्म बुक वॉल्यूम थ्री से बिहार एसएससी सीजीएल के लिए Test Series 6 देखेंगे। और दोस्तों अगर आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट मारने के लिए चाहते हैं तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आप लोग को इस चैनल पर रेगुलर पचहत्तर क्वेश्चन जीके और जीएस का प्रैक्टिस सेट कराया जाता है। तो दोस्तों अगर आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट मारने के लिए चाहते हैं तो आप लोग इस चैनल पर जुड़ जाइए और डेली प्रैक्टिस सेट मारिए, जिससे दोस्तों आप लोग को काफ़ी फायदा होगा। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, किस मध्यकालीन साम्राज्य ने आर्थिक तथा सांस्कृतिक क्षेत्र में उत्तर और दक्षिण के बीच सेतु का काम किया है? तो किस मध्यकालीन साम्राज्य ने किया है? राष्ट्रकूट ने किया है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, अंतरक्षित और दीपंकर कौन थे? अंतरक्षित और दीपंकर कौन थे? बौद्ध विद्वान थे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग औपचारिक रूप से रखी है? तो किस अधिवेशन में रखी है? लाहौर अधिवेशन में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं कि लाहौर अधिवेशन कब हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसने की थी। तो लाहौर अधिवेशन जो है उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था और इसका अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। ठीक है, आगे देखते हैं, साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? केरल में स्थित है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहार में प्रखंडों की कुल संख्या कितनी है? बिहार में प्रखंडों की कुल संख्या कितनी है? पाँच सौ चौंतीस है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि बिहार में अनुमंडल की संख्या कितनी है। तो एक सौ एक अनुमंडल की संख्या है, जिला की संख्या अड़तीस टोटल जिला है और नगर निगम की संख्या टोटल उन्नीस है। ठीक है, तो सभी पॉइंट को ध्यान रखेगा। अगला प्रश्न है, बिहार में किस स्थान पर नलकूप से सर्वाधिक सिंचाई होती है? बिहार में किस स्थान पर नलकूप से सर्वाधिक सिंचाई होती है? समस्तीपुर में होती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर याद रखिएगा कि बिहार में तालाब द्वारा सब सबसे अधिक सिंचाई किस जिला में होती है? तो दरभंगा जिला में होती है और नहर द्वारा सिंचाई सबसे अधिक रोहतास जिला में होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि बिहार राज्य में संदर्भ बिहार राज्य के संदर्भ में सही कथन कौन सा है? तो सही कथन चुनना है। तो बिहार के लिंगानुपात कितनी है? तो बिहार के लिंगानुपात नौ सौ अठारह है। नगरीय जनसंख्या का अनुपात ग्यारह पॉइंट थ्री है और बिहार में परिवार का आकार कितना है? फाइव पॉइंट फाइव है, ये सही है। तो यही राइट आंसर हो जाएगा। और बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? शिवहर जिला है, शिवहर जिला है। और बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला शिवहर है और कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? कैमूर जिला है। तो सभी को याद रखिएगा। अगला प्रश्न, कोहिमा निम्न की राजधानी है। कोहिमा निम्न की राजधानी है तो नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस गुरु ने जफरनामा की रचना की? किस गुरु ने जफरनामा की रचना की? गुरु गोविंद सिंह ने की। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राजमार्ग स्वर्णिम चतुर्भुज का भाग नहीं है? तो कौन सा राजमार्ग मार्ग जो है स्वर्णिम चतुर्भुज का भाग नहीं है? एन एच फोर्टी फाइव। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा चार महानगर कौन कौन से जुड़ा हुआ है? तो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन जो है हाउस ऑफ एल्डर भी कहा जाता है, कहलाता है? हाउस ऑफ एल्डर कहलाता है। तो राज्यसभा जो है हाउस ऑफ एल्डर भी कहलाता है। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। और राज्यसभा को अस्थायी सदस्य भी कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, राज्यसभा को अस्थायी अस्थायी सदन कहते हैं और विधान सॉरी लोकसभा को अस्थायी सदन कहते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय राज्य किस राज्य में प्रत्येक वर्ष दिसंबर में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया जाता है? तो किस राज्य में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया जाता है जो प्रत्येक वर्ष दिसंबर में मनाया जाता है? नागालैंड में। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे देखते हैं, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्र उद्यान कहाँ स्थित है? महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? पोर्ट ब्लेयर में। इसका इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय राजमार्ग संरक्षण दिवस, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर को मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चौदह नवंबर को दोस्तों बाल दिवस मनाया जाता है और चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न, किस राज्य से अलग करके मेघालय राज्य बनाया गया है? तो किस राज्य से अलग करके मेघालय राज्य बनाया गया है? असम राज्य से। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, भारत में संविधान में सॉरी भारत के संविधान में किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार में शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया है? तो किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार में शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया है? तो छियासीवां छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत मौलिक अधिकार में शिक्षा के अधिकार जोड़ा गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से भारत का राष्ट्रीय जल जीव कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय जल जीव कौन सा है? गंगा नदी डॉल्फिन है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, किस विधेयक को मात्र लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है? किस विधेयक को मात्र लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है? धन विधेयक को। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक का धन विधेयक का चर्चा किया गया है? तो अनुच्छेद 110 में किया गया। ठीक है, अगला प्रश्न है, महाजन पद युग में उज्जैन किसकी राजधानी थी? महाजन पद युग में उज्जैन किसकी राजधानी थी? अवंती की राजधानी थी। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दुनिया में सबसे बड़ा साहित्य महोत्सव, दुनिया में सबसे बड़ा साहित्य महोत्सव में एक भारत में सालाना आयोजित किया जाता है, इसे क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहते हैं? जयपुर साहित्य महोत्सव कहते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, नर्मदा के समांतर बहने वाली नदी कौन सी है? नर्मदा के समांतर बहने वाली नदी कौन सी है? ताप्ती नदी है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया लिया गया है, तो कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया किस देश के संविधान से लिया गया है? तो जापान के संविधान से लिया गया है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों याद रखिएगा कि दक्षिण अफ्रीका के संविधान से क्या लिया गया है? तो संविधान संशोधन जो है दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है और ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रस्तावना की भाषा लिया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस राज्य में पटचित्र चित्रकारी पाई जाती है? किस राज्य में पटचित्र चित्रकारी पाई जाती है? ओडिशा राज्य में पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, पाकिस्तान द गैदरिंग स्टॉर्म नामक पुस्तक के लेखक कौन है? पाकिस्तान द गैदरिंग स्टॉर्म नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो बेनजीर भुट्टो है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पंचायत समिति के सदस्य होते हैं। पंचायत समिति के सदस्य जो है प्रत्येक प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, गोबी मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? गोबी मरुस्थल निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया महाद्वीप में स्थित है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में पंचायती राज संस्था बिल्कुल नहीं है? किस राज्य में पंचायती राज संस्था बिल्कुल नहीं है? तो किस राज्य में नहीं है? मिजोरम में नहीं है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुसूची में राज्य के नाम तथा संघ राज्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है? तो भारतीय संविधान के किस अनुसूची में राज्य के नाम तथा संघ राज्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है? तो पहली अनुसूची में बताया गया। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरी अनुसूची में, तो दूसरी अनुसूची में दोस्तों भारत भारतीय संघ के भारतीय संघ के उच्च पदों पर आसीन व्यक्तियों को मिलने वाले वेतन, भत्ते तथा पेंशन आदि का उल्लेख किया गया, ठीक है। और तीसरी अनुसूची में तीसरी अनुसूची में भारतीय संविधान के अंतर्गत कुछ पदधार पदधारक के शपथ और प्रतिज्ञान के प्रारूप से संबंधित है। और चौथी अनुसूची में चौथी अनुसूची में भारत के राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्र के राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है, ठीक है। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में जीवन तथा दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार की व्याख्या दी गई है? भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में जीवन तथा दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार की व्याख्या दी गई है? तो अनुच्छेद 21 में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अनुच्छेद चौबीस, अनुच्छेद चौबीस में कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध है, ठीक है। अनुच्छेद पच्चीस में अंतःकरण धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण करने तथा प्रचार करने की स्वतंत्रता है। अनुच्छेद 26 की बात करें तो अनुच्छेद 26 में धार्मिक मामलों के प्रबंध की स्वतंत्रता वर्णन है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मौर्य वंश के ऐसे कौन से शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने का प्रयास किया है? तो मौर्य वंश के कौन से शासक थे? अशोक थे। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, 1905 से पहले ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत कौन सा था? 1905 से पहले ब्रिटिश भारत का सबसे बड़ा प्रांत कौन सा था? तो सबसे बड़ा प्रांत बंगाल था। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी किस किसने पृथ्वी किस कितने समय में एक डिग्री घूम जाती है? कितने समय में? तो चार मिनट में। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हेमिस गोम्पा नामक मठ कहाँ स्थित है? हेमिस गोम्फा हेमिस गोम्पा नामक मठ जो है कहाँ स्थित है? लद्दाख में स्थित है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, किस चुनाव आयोग यानी इलेक्शन कमीशन का नेशनल आइकॉन बनाया गया है? किस चुनाव आयोग का नेशनल आइकॉन बनाया गया है? तो किस चुनाव आयोग का नेशनल सॉरी किसे जो है किसे नेशनल आयोग का आइकॉन बनाया गया है चुनाव आयोग का? तो पंकज त्रिपाठी को चुनाव आयोग ने नेशनल आइकॉन बनाया, ठीक है। अगला प्रश्न है, दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री चार उत्तरी देशांतर तथा स्थित है। तो क्या है, कौन से देशांतर है? तो उत्तरी आठ डिग्री चार उत्तरी देशांतर और सैंतीस डिग्री छः जो है दक्षिणी देशांतर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, महावीर की शिक्षाएं जो कि लगभग पंद्रह सौ वर्ष पूर्ण लिखी गई लिखी गई थी, वर्तमान में कहाँ उपस्थित है? तो वर्तमान में वल्लभ गुजरात में अवस्थित है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस लेख में शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया है? तो भारतीय संविधान के किस किस अनुच्छेद में शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया अनुच्छेद तेईस चौबीस में। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऋण के औपचारिक स्रोत में सम्मिलित है? निम्नलिखित में से कौन कौन सा ऋण जो है औपचारिक स्रोत में सम्मिलित है? सहकारिता। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखते हैं, कौन भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यभार संभालेंगे, जो नवंबर 2022 में संभालेंगे? तो कौन जो है भारत में पचासवें मुख्य न्यायाधीश बनेगा? तो कौन सा है? तो न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन यानी ओपेक के संस्थापक सदस्यों में सम्मिलित नहीं है? तो कौन सा सम्मिलित नहीं है? नाइजीरिया जो है सम्मिलित नहीं है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि ओपेक ओपेक की ओपेक में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो टोटल तेरह है। ठीक है, और इस संगठन का स्थापना 1960 में किया गया था। अगला प्रश्न है, रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2022 किस एक को नहीं दिया गया है? रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2022 किसी एक को नहीं दिया गया है? तो डेविड मैकमिलन को नहीं दिया गया। ठीक है, आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा तार वाला वाद्य यंत्र नहीं है? कौन सा जो है तार वाला वाद्य यंत्र नहीं है? तो तबला जो है तार वाला वाद्य यंत्र नहीं है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पंचायतों में संबंधित भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? पंचायतों से संबंधित भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितनी विषय है? तो उनतीस विषय है। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि पंचायती जो है किस संविधान संशोधन में किस संविधान संशोधन से संबंधित है? तो पंचायत जो है चौहत्तरवें संविधान संशोधन सॉरी तिहत्तरवें संविधान संशोधन से संबंधित है। ठीक है, और इसमें टोटल उनतीस विषय है। और नगर पालिका दो जो दोस्तों चौहत्तरवें संविधान संशोधन से संबंधित है और इसमें टोटल विषय कितने हैं? अट्ठारह है। ठीक है, और बारहवां अनुसूची में वर्णित है। ठीक है, आगे देखते हैं, प्राचीन भारत में किसके संघ को श्रेणी कहते हैं? प्राचीन भारत में किस संघ को श्रेणी कहते हैं? तो व्यापारिक, व्यापारियां जो है व्यापारियां के संघों को श्रेणी कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि हंगरी की राजधानी है, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखते हैं, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले मंगल तथा बृहस्पति के कक्षाओं के बीच पाए जाने वाले छोटे छोटे पिंडों को क्या कहते हैं? तो क्षुद्र ग्रह कहते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न, महाद्वीपीय संहिता के महा महाद्वीपीय संहिता के परपट्टी का अन्य नाम क्या है? तो महाद्वीपीय संहिता के परपट्टी का अन्य नाम जो है सियाल है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, कौन सा बांध सॉरी कौन सा बांध जो है अफगान भारत मित्रता बांध कहलाता है? तो कौन सा बांध जो है अफगान भारत मित्रता बांध कहलाता है? सलमा बांध। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हौज खास किला किस भारतीय शहर में स्थित है? तो हौज खास किला जो है, हौज खास किला जो है भारतीय शहर में स्थित है। कौन सा शहर में? दिल्ली में स्थित है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, उस जगह का सामान्य नाम क्या है जहां बैडमिंटन खेला जाता है? तो उस जगह का सामान्य नाम क्या है जहां बैडमिंटन खेला जाता है? तो कोर्ट। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों और सब खेल का बारे में जान लेते हैं जो खेला जाता है, कहाँ पर खेला जाता है। तो रिंग जो है, रिंग में दोस्तों स्केटिंग और मुक्केबाजी का खेल खेला जाता है। पिच, पिच से संबंध जो है क्रिकेट और रग्बी खेल खेला जाता है पिच पर। ठीक है, और डायमंड जो है बेसबॉल खेला जाता है। तो सभी को याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि जब एक स्प्रेडशीट में एक बॉक्स को क्या कहते हैं? एक स्प्रेडशीट में एक बॉक्स को क्या कहते हैं? तो एक स्प्रेडशीट में एक बॉक्स को सेल कहते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं, यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक प्रतिशत तक सिकुड़ जाए तो पृथ्वी की सतह पर गुरुत्व के कारण त्वरण क्या होगा? तो त्वरण बढ़ेगा। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखते हैं, लिफ्ट में खड़ा एक व्यक्ति त्वरण ए के साथ ऊपर की ओर बढ़ रही है। व्यक्ति का आभासी वजन होगा, व्यक्ति का आभासी वजन क्या होगा? तो वास्तविक वजन से अधिक एवं निश्चित मान के साथ। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे देखते हैं, उत्तल दर्पण एक आवर्धित प्रतिबिंब कब बनाता है? तो उत्तल दर्पण जो है एक आवर्धित प्रतिबिंब कब बनाता है? तो कभी नहीं बनाता है, यह कभी भी आवर्धित प्रतिबिंब नहीं बनाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। दोस्तों उत्तल दर्पण जो है हमेशा प्रतिबिंब आभासी सीधा तथा वस्तु से छोटा बनाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, संवहन मुख्य रूप से किसमें नहीं होता है? संवहन मुख्य रूप से किसमें नहीं होता है? तो फिलामेंट लैंप के गिलास को गर्म करने में जो निर्वा निर्वातित किया गया है। ठीक है, तो ये इसमें नहीं होता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखते हैं, क्वांटम संख्या बढ़ने पर एक परमाणु के ऊर्जा स्तर का क्या होता है? पर क्वांटम संख्या बढ़ने पर एक परमाणु ऊर्जा का स्तर क्या होता है? तो एक ऊर्जा का स्तर जो एक परमाणु का ऊर्जा स्तर जो है घटता है। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक प्रदर्शित एक पारदर्शी सामग्री का अपवर्तनांक होता है, तो एक पारदर्शी सामग्री का अपवर्तनांक बैंगनी रंग के लिए अधिकतम होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक गैस का एक प्राथमिक घटक है? कौन सा एक प्राकृतिक गैस का प्राथमिक घटक है? तो मीथेन है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, किस ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाने वाले उपग्रह की कक्षीय गति निम्न से स्वतंत्र होती है? तो किस ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाने वाले उपग्रह की कक्षीय गति जो निम्न से स्वतंत्र होती है? तो उपग्रह के द्रव्यमान से स्वतंत्र होती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आवासीय क्षेत्र के लिए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा प्रस्तावित मानव मानक शोर स्तर क्या है? आवासीय क्षेत्र के लिए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण नियंत्रण बोर्ड द्वारा प्रस्तावित मानक शोर स्तर क्या है? 45 डेसिबल है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से ताप सुघटय के लिए एक उदाहरण की पहचान कीजिए। तो कौन सा है? तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, पॉलीविनाइल एसीटेट, पॉलीविनाइल एसीटेट है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वास्तविक विलयन का एक उदाहरण है? तो वास्तविक विलयन का एक उदाहरण है जिंक अमलगमन, जी जिंक अमलगम जो जसद सम्मिश्रण। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। समूह वन क्षारीय धातुओं में सबसे प्रबल अपचायी अभिकर्मक है। समूह वन क्षारीय धातुओं में सबसे प्रबल अपचायक अभिकर्मक है लिथियम है। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, क्षार में फिनॉल फिनोल्फ्थेलिन जो है का रंग कैसा होता है? क्षार में जो है फिनोल्फ्थेलिन का रंग जो है कैसा होता है? गुलाबी होता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एक संक्रामक धातु नहीं है? कौन सी एक संक्रामक धातु नहीं है? कैडमियम जो है संक्रामक धातु नहीं है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, बीसीजी निम्न के लिए एक वैक्सीन है। बीसीजी किसके लिए एक वैक्सीन है? तो बीसीजी जो है अस्थमा के एक वैक्सीन है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कैंसर कोशिकाओं की एक विशेषता नहीं है? कैंसर कोशिका की एक विशेषता नहीं है, कौन सा है? संस्पर्श संदमन यानी संपर्क की निषेध दिखाती है, इस जो नहीं है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन वृद्धि को रोकता है और पत्तियों को मुरझाने के लिए जिम्मेदार होता है? तो कौन सा पादप हार्मोन है? एब्सिसिक एसिड। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से किन अंगों में पुनर्जनन की शक्ति होती है? किन अंगों में पुनर्जनन की शक्ति होती है? यकृत में होती है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, ब्रेक बोन या हड्डी तोड़ बीमारी में वाहक का नाम बताइए। तो ब्रेन बोन या हड्डी तोड़ बीमारी जो है का वाहक कौन सा मच्छर है? तो एडिज मच्छर जो है, इसका राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा। एडिज मच्छर से डेंगू बीमारी होता है। ठीक है, आगे देखते हैं, गर्म करने पर कैल्शियम कार्बोनेट का कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटन किसका एक उदाहरण है? तो किसका एक उदाहरण है? तापीय अपघटन का एक उदाहरण है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, पीतल इनमें से किसका मिश्रण है? पीतल इनमें से किसका मिश्रण है? तो तीस प्रतिशत जस्ता और सत्तर प्रतिशत तांबा होता है, ठीक है, पीतल में। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वर्णक हमारे बालों, त्वचा और आंखों के रंग के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है? तो कौन सा है? मेलानिन। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखते हैं, उस प्रकार का पोषण का नाम बताइए जिस जिसमें जीव अपना पोषण मृत और विघटनशील पदार्थों से विलयन के रूप में प्राप्त करते हैं। तो कौन सा जो है पोषण का नाम है? तो मृत जीवी पोषण है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा अकशेरुकी है? निम्नलिखित में कौन सा है जो अकशेरुकी है? आर्थ्रोपोडा जो है अकशेरुकी है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के वीडियो वहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए सेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। जय हिंद।